पती अपनी पत्नी को लेकर आया इसलिए नहीं लाया कि उसे प्यार करता है इसलिए लाया कि खुद तो अपनी लुगाई को कुछ कहने पाता मुझसे कहलवाना चाहता है भई मारत के बच्चों तो खुद बोल अपनी लुगाई को वहाँ सब की टेंप बोल जाएगी कई बार तो मुझे ऐसे लगता जैसे इस देश के पत्यों ने मुझे सुपारी दी हुई हो क्या हम तो कुछ नहीं कहेंगे तू कह दियो हमारी तरफ से या देखा जाये तो इस देश के पत्यों का मैं बेट कर हूँ ये विचारा सोसी समाज जो आज तक उपर ने उठ सका इसको मेरे जैसे ही संतों की आवज सकता है इस देश के पत्यों को एक संत मिला है इसके लिए उसका स्वागत कर सकते हैं पत्नी नहीं देखे बस इस आप से ताली बजाओ और वैसे भी देखा जाए तो आजकल मार्किट में बहुत संत खुम रहे हैं और दूसरे सब्दे में कहूं तो मार्किट वाले संत खुम रहे हैं जिस संत के पास जो एक ही बात कहएगा माया त्याग दो बिले क्या करें बिले मुझे दे दो हर एक चाहता है वो तो करोड़ पती बन जाए और आप बाबाजी बन जाए लेकिन मैं इतना ही कहना चाहता हूं अभी मैं अमरीका गया मैंने वहां देखा पती पतनी बहुत प्यार करते हैं सड़क पर चलते चलते प्यार कर लेंगे ट्रेंड में बैठे बैठे प्यार कर लेंगे हिंदुस्तान में तो पती साड़ा गर में प्यार नहीं करता बार गे तो बात छोड़ती चाहे इंतना प्यार करते हैं अमरीका में पती पतनी कि उनका प्यार का कोटा दो साल में पूरा हो लेता है फिर वो तलाख ले लेते हैं हिंदुस्तानी पती पत्नी सुभए प्यार करेंगे साम को माथ था फोड़े लेंगे तो जिंदिगी बर प्यार का कोटा पूरा ही नहीं हो पाता इसलिए हमारे हैं कहते हैं साथ जन्मों तक साथ निभाएंगे क्योंकि हम एक जन्म में प्यार का कोटा पूरा नहीं कर सकते हसने की बात नहीं हैं आपको अगले जन्म में दूसरी लुगाई चीए तो इस जन्म में इस वाली को खूब प्यार करो अपना कोटा पूरा कर लो बच भगवान अगले जन्म में दूसरी दे देगा वो चाहता ही नहीं कि अगले जनम यह बोगा, मैंने तो टेक्निकल बाद बता दी, अच्छा मैंने रिसर्च की कि इस देश में पती पतनी से डरता क्यों है, हमें जितनी भी ताक्ते मिलती हैं, सब आरतों से मिलती है, पैसा चीए लक्षमी जी के पास जाओ, बुद्धी एक पावर नहीं दोनों के पास में, जिसे कहते हैं ना, मिनिस्टर विदाउट पोर्टफोलियो, इसलिए एक जाकर विचारा पाढ़ पर बैठ गया, और कपड़े भी कितनी दिये, पैनने को देखो इसे, गड़े में सांपोर डाल दिया, थोड़ी कसर बची थी तो जटा दूसरे को सेशनाग पर लिटा दिया, वो भी समुंदर में दूर दूर तक पीने का पाणी भी निसीव नहीं हो सकता, अच्छा दोनों बिचारे आपस में रोना भी नहीं रो सकते, कि एक पाड़ पर बैठा एक सागर में लिटा है, वरना दुखी पती आपस में बात करके मन हलका कर लेते हैं, एक हमारी जान को आगया एक करवा चोथ का ब्रत, पता नहीं लुगाई कब तोर दे, इधर ब्रत तूटा उधर पती साप, क्योंकि पती की जिंदगी के लिए रखा जाता है, इस देश में सो ब्रत ऐसे हैं, कि पतनी नहीं रखे तो पती की सेथ अबी हो जाते हैं, तो हम तो बल्ला भी नहीं निकाड सकते हैं, अभी करवा चोथ को घराली बोली सोने का सेथ दिला, मैंने का मैं तो नहीं दिला ता बले ब्रत तोड़ूं के, अंदर से रोटी लियाई बोले ला रहा है कि अभी खाओ, उमने प्रान जाएंगे लिया या विदेशों में करवा चोथ के ब्रत होते नि इसलिए वहाँ तलाक हो जाते हैं, अभी मैंने ब्या की, पतचीश में वर्सकाट मना इए, अम्रीका में होता तो पतचीश में लुगाई की मना रहा होता, कर्वा चोथ नहीं होता न वहाँ, हमारे यहां पती पत्नी तो रेल क पट्री गीतर है, मिलो मत साथ जरूर चलना पड़ेगा, अलग इसलिए नहीं हो सकते कि बच्चे स्लीपर बन कर दोनों को जकड़े हुए हैं, ना इसको इधर जाने देते हैं, ना उसको इधर जाने देते हैं, अच्छा इस देश में हर एक पत्नी पती को एक धमकी जरूर द उसने कभी नहीं निकलना और मैं आप सबसे एक ही बात कहना चाहता हूं जिन परिवारों ने ये बच्चों के स्लीपर मजबूत रख लिए वो पती-पत्नी खट्टे रह गए जिनके ये स्लीपर कमजोर हो गए वो पती-पत्नी भी अलग रह गए